रोले मैं अपने फादर के जैसी हूँ, यह मेरी परप्रा है, मेरी हस्पेंट दिलीब कपूर, बैंक ओफ इंडिया की फाउंजर है, यह मेरी प्रतिष्था, और मैं रोज सुभा, विदाउट फेल, पांच बचे उठ जाते हूँ, यह है अनुसाशन, वो क्या है न, सुभा सबसे पहले उठकर मैं योगा करती हूँ, मेडिटेशन करती हूँ, फिर कुछ एक्ससाइस करती हूँ, ठीक, आज बचे में नाश्ता कर लेती हूँ, पूरा दिन, दो-दो घंटे के गैप पर मैं कुछ-कुछ, छोटे मील्स खाती हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रीन टी पीती और हाँ, शुगर बिल्कुल नहीं लेती, हाँ, अगर कभी मीटा खाने का मन करता है, तो डाक चॉक्लेट का एक छोटा सा दुक्रा खाती हूँ, रात को आच बजे से पहले मैं अपना डिना कर लेती हूँ, डों धिंग, आम बोरिंग, मैं पार्टी में भी जाती हूँ, हा इसका एक ही मंद्रा है, नो स्ट्रेस, नो गुस्सा, एक्स्क्यूज मी, कॉल है, आल गुर रहे बाता हूँ, हलो, वहाँ आकर टंगी तो दूँगी, सारा काम ख़तम कर और फिच जाना, अगर काम ख़तम नहीं किया तो मांकेट में ऐसा नाम खराब करूँगी, कि कोई वा अगर कोमेगा, समझाओ, हाँ तो मैं आप सबसे क्या कह रही थी, गुस्सा बिल्कुल नहीं करना चाहिए और स्ट्रेस तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, इससे हमारे बॉडि में कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं, जो हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं होते ह हाँ, स्ट्रेस फ्री डाइए, इससे मासला है, यस, आइनो मैं यहाँ पर रिलेशन्शिप्स के बारे में बात करने आई हूँ, लेकिन अगर आप मीरा कपूर को नहीं जानेंगे, तो आप यह कैसे जानेंगे कि मीरा कपूर अपने रिलेशन्स को कैसे हैंडल करती है, अगर आप यह इमानदारी समझेंगे और रिष्टो में रखेंगे, तो रिष्टो में धुका नहीं होगा, that's all, thank you.